नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 6 सितंबर 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है, जो प्रातः सात बजकर के अड़तीस मिनट तक है और इसके पश्चात अमावस्या है। मघा नक्षत्र शाम पांच बजकर के बावन मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है। शिवयोग शकुनीकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के इकतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इक्कीस मिनट तक का होगा। वहीं राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज कुशोत्पाटनी अमावस्या है। एक दिन अगर कुसा लिया जाए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कुसा के बारे में नहीं जानते। सनातन धर्म में सबसे पवित्र घास इसे माना गया है। हर कार्य में ये विहित है, विशेष करके सभी पूजा पाठ में इसका उपयोग होता है। विशेषकर इसको धारण न किया जाए, इसके आसन पर न बैठा जाए तो पवित्रता पूर्ण नहीं मानी जाती। तो प्रतिदिन अगर आप कुसा उखाड़ते हैं तो उस दिन का कुसा उसी दिन इस्तेमाल के बाद अशुद्ध हो जाता है। अमावस्या के दिन जो कुसा उखाड़ा जाता है वह एक माह तक चलता है और आज भाद्रपद कृष्ण पक्ष को, जिसे कुशोत्पाटनी अमावस्या का नाम दिया गया है, यह एक ऐसा दिन है कि आज अगर आप कुसा ग्रहण करते हैं, अपने पास सुरक्षित कर लेते हैं, तो एक वर्ष पर्यंत यह कुसा आपके काम आता है, यह अशुद्ध नहीं होता। ओम हुम फट यह मंत्र बोलकर आज प्रातःकाल पूर्वाभिमुख या उत्तराभिमुख होकर के कुशा ग्रहण करना चाहिए और अपने पास सुरक्षित कर लेना चाहिए।
प्रिय दर्शकों, आज एक योग के बारे में बताने वाला हूं जिस योग के होने से जन्म कुंडली का कोई भी भाव मजबूत स्थिति में आ जाता है। तो दिव्य महाप्रयोग में ज्योतिषीय सूत्र पर हम चर्चा करेंगे, दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं चंद्रमा और सूर्य युति बनाकर सिंह राशि में। आज गोचर कुंडली में दो बदलाव हो चुका है, शुक्र और मंगल के रूप में। इन दोनों ग्रहों ने परिवर्तन किया है, शुक्र तुला राशि में और मंगल कन्या राशि में। तो देखा जाए तो ये दोनों ग्रह मंगल और बुध युति बनाकर कन्या राशि में, शुक्र तुला राशि में, केतु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, शनिदेव का संचरण मकर राशि में वक्र अवस्था में और देवगुरु बृहस्पति का संचरण कुंभ राशि में वक्र अवस्था में जारी है। तो यह है गोचर की स्थिति। मंगल और शुक्र के परिवर्तन से क्या प्रभाव मिलने वाला है, इसकी चर्चा मैं आपके सम्मुख कर चुका हूं। बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करेंगी और केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे ये चंद्रमा आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाले हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए सप्ताह का आज पहला दिन होगा, कार्यस्थल पर कैसा जाएगा, आज वो कौन से कार्य हैं जो आपको विशेष रूप से नहीं करना है, आपके लिए वर्जित है, वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके आप आज के इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, आपने एक योग का नाम सुना है, शुभ कर्तरी योग। प्रायः आपने पाप कर्तरी योग का नाम ज्यादा सुना है, लेकिन एक और योग होता है शुभ कर्तरी योग। किसी भी भाव के दोनों ओर, विशेषकर वैसे तो इस योग का जो विचार होता है वो लग्न के लिए सबसे ज्यादा होता है, अर्थात लग्न के दोनों तरफ दूसरे और बारहवें भाव में शुभ ग्रह बैठ जाएं तो ये शुभ कर्तरी योग है, परंतु बाकी के भावों पर भी इस योग को देखा जाता है। अब ज्योतिष शास्त्र का तर्क है कि शुभ कर्तरी योग में कोई भी भाव पड़ जाए, विशेष करके लग्न, तो यह अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ है और अगर लग्नेश थोड़े कमजोर भी पड़े तो शुभ कर्तरी योग अगर लग्न को लगा हुआ है तो लग्न लग्न को मजबूत माना जाएगा, या जिस भी भाव को लगा है वो भाव मजबूत माना जाएगा।
अब यहां विचारणीय तथ्य भी है प्रिय दर्शकों, ये तो आपने जाना कि शुभ कर्तरी योग जिस भी भाव को लगा हो वो भाव मजबूत है। अब मान लिया जाए कि जन्म कुंडली के किसी भाव में दुर्योग लगा हुआ है, कोई भाव पीड़ित है और उसके दोनों तरफ शुभ कर्तरी शुभ ग्रह बैठ जाएं तो क्या होगा? तो इसका ये मतलब है कि उस भाव में जो दुर्योग लगा है, जिस दुर्योग के कारण वो भाव, उस भाव का प्रभाव कम हो सकता था, वो दुष्प्रभाव कम हो जाएगा शुभ कर्तरी योग होने से। कई बार अब लोगों के मन में शुभ कर्तरी योग को लेकर के एक संशय उत्पन्न होता है कि षष्ठ, अष्टम, द्वादश को शुभ कर्तरी योग लग जाए तो ये किस प्रकार से फायदेमंद है। असल में देखा जाए तो षष्ठ भाव को अगर शुभ कर्तरी योग लग जाए तो ये जातक के जीवन काल में जातक को रोग रिपु ऋण से सदैव सुरक्षित रखने वाला है। अष्टम को लग जाए तो जातक की आयु बढ़ाने वाला, और द्वादश को लग जाए तो जातक के जीवन काल में उसके व्यर्थ के व्यय को रोकने वाला होगा। यानी बुरे भावों को जब शुभ कर्तरी योग लगेगा तो उस भाव के दुष्प्रभाव को ठीक कर देगा। अब सवाल उठता है कि जन्म कुंडली में कोई ऐसा भाव है जहां कोई पापग्रह बैठा हुआ है और पापग्रह उस भाव को क्षति पहुंचा रहा है, और अगर भाव के दोनों तरफ शुभ ग्रह बैठ करके शुभ कर्तरी योग लगा दें तो वो जो ग्रह क्षति पहुंचा रहा है निसंदेह आप देखेंगे उसमें कमी आ जाएगी और उस भाव का जो क्षरण हो रहा था, कमी आ रही थी, वो दूर हो जाएगा। विशेष करके इस सूत्र को अगर लग्न में हो, क्योंकि ये तो आप सभी जानते हैं कि जन्म कुंडली में सब कुछ लग्न ही है। लग्न अगर ठीक है तो ज्यादा विचार की आवश्यकता नहीं पड़ती। जातक से आप बात करते जाइए और आपको पता चलता है कि जातक बिल्कुल परफेक्ट जीवन जी रहा है। और अगर लग्न कमजोर पड़ा, लग्नेश कमजोर पड़े, तो कहीं ना कहीं जातक के जीवन काल में संघर्ष, परेशानियां, समस्याएं निरंतर, एक गई नहीं कि दूसरी आएगी, दूसरी गई नहीं कि तीसरी, परेशानियां बनी ही रहती हैं। तो ये शुभ कर्तरी योग बड़ा कमाल का होता है और ये परेशानियों को तो खैर खैर कम कर ही देता है, जीवन में उत्थान बहुत ज्यादा कराता है। अब यहीं पर एक और बात आप जानिए कि ठीक इसके विपरीत पाप कर्तरी योग वो वैसे ही भाव को खराब कर देता है। अगर किसी भाव में शुभ ग्रह है तो आप जानते हैं कि पाप की, इसके बारे में तो खूब मैंने भी चर्चा की है और आपने सदैव सुना है कि किसी भाव में भाव को पाप कर्तरी योग लग जाए, यानी दोनों तरफ पापग्रह, किसी भाव में शुभ ग्रह हो और तब पाप कर्तरी योग लग जाए तो वो भाव समाप्त, वो शुभ ग्रह अपना प्रभाव नहीं दे पाएगा, उसमें कमी आ जाएगी। तो पाप कर्तरी योग के बारे में चर्चा बहुत हुई है, लेकिन शुभ कर्तरी योग के बारे में, और उसमें भी जैसा मैंने कहा कि अगर कोई दुर्योग भी है और उसके दोनों तरफ शुभ कर्तरी योग बन जाए तो उस दुर्योग का दुष्प्रभाव शांत हो जाएगा या कम हो जाएगा बहुत हद तक। चलते हैं अब राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में है। आज गोचर कुंडली का बदलाव राशि से आपके षष्ठ में मंगल का जाना और राशि से सप्तम में आपके शुक्र का होना, मालव्य योग का निर्माण आपकी राशि के लिए निसंदेह आपके लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा सप्ताह का पहला दिन कार्यस्थल पर प्रत्येक कार्य के लिए आज का दिन लाभदायी सिद्ध हो रहा है। और कहीं किसी तरह की कोई चिंता है, धन की चिंता, कार्यक्षेत्र को लेकर के चिंता, घर परिवार को लेकर के चिंता, अब चिंता को आप छोड़ दीजिए, ग्रह स्थिति आपके पक्ष में है, सो चिंता से मुक्ति मिल जाएगी। विशेषकर मेष राशि के जातक अगर ऋण से परेशान हैं और ऋण मुक्ति के लिए निरंतर प्रयत्नशील हैं तो समझ लीजिए यह समय आपको ऋण से मुक्ति कराने के लिए आया है। कार्यक्षेत्र में जितने भी जरूरी कार्य है, कागजी कार्य है, उन्हें निपटाने के लिए जिन कार्यों में एकाग्रता की आवश्यकता है उन कार्यों को पूरा करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। बात मेष राशि के व्यापारियों की करें तो दिन व्यापार के लिए बहुत बढ़िया है। व्यापार से संबंधित लाभ, व्यापार में नई डील, व्यापार से संबंधित अगर कोई मीटिंग इत्यादि है, आज का दिन बहुत बढ़िया, व्यापार में लाभ की स्थिति बनेगी। बस अपने स्वभाव के अनुकूल किसी भी मामले में किसी भी निर्णय पर पहुंचने के लिए जल्दबाजी मत करिएगा। प्रेमियों के लिए बढ़िया है दिन, और अगर आपके प्रेमी का मूड अच्छा नहीं है तो उनकी भावनाओं को समझिए, उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाने का प्रयत्न मत करिए। दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों की बात करूं तो बढ़िया रहने वाला है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मानसिक शारीरिक थकान से थोड़ी परेशानी हो सकती है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आज रात्रि सूक्त का पाठ या श्रवण करिएगा, फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर ब्राउन है। निवेश करते हैं तो अवश्य करिए। और बात वृषभ की करें तो चंद्रमा का राशि से आपके चतुर्थ में होना, केतु के नक्षत्र में और मंगल का राशि से पंचम में और साथ ही साथ शुक्र का आपकी राशि से षष्ठ में गोचर प्रारंभ करना, यह दिन आपके लिए भी बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। विशेष करके शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। संतान को लेकर के थोड़ी चिंता होगी, लेकिन कहीं कोई दिक्कत नहीं। नौकरी में बोनस, वेतन वृद्धि की सूचना है। संतान को लेकर के अगर चिंता है तो संतान को समझाइए, बातचीत करिए, इससे आपकी चिंता विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा और आपकी जो चिंता है वो दूर होगी। कार्य क्षेत्र में अधिकारियों का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। आज गोचर कुंडली का बदलाव आपके लिए भी बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। दिन भर अपने काम में व्यस्त रहेंगे। व्यापारियों के लिए बढ़िया है दिन। जहां भी निवेश करेंगे पूर्णतः आपको लाभ मिलेगा, बस विचार करके करिएगा। और यात्रा करने वाले हैं तो यात्रा कर सकते हैं, यात्रा से आपको संपूर्ण लाभ होने वाला है। वाहन चलाते समय जरा सावधान रहिएगा, लापरवाही से दुर्घटना घटित हो सकती है। और खान पान पर आज पूरी तरह नियंत्रण रखिएगा, मसालेदार भोजन से आपको बचना है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सफलता मिलेगी, परंतु प्रेमियों को जरा सतर्क रहना होगा, किसी बात को लेकर के गलतफहमी हो सकती है। दिन अच्छा है, सुचिंता की कोई आवश्यकता नहीं। मानसिक परेशानियों का सामना कर रहे थे तो समझ लीजिए राहत मिलेगी। आज भोलेनाथ के मंदिर में जाइए और भोलेनाथ को कोई भी सफेद पुष्प अर्पित करिए, विशेषकर धतूरे का, सफेद धतूरे का पुष्प मिले तो अत्यंत श्रेष्ठ। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर पीला। निवेश आप अवश्य करिए।
और मिथुन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके तृतीय में होना, मंगल का राशि से चतुर्थ में और शुक्र का राशि से पंचम में, शुक्र का राशि से पंचम में होना अत्यंत श्रेष्ठ, परंतु कहीं ना कहीं मंगल का आपकी राशि से चतुर्थ में होना थोड़ी चिंता। तो अच्छा, आज के दिन को जरा समझिए, थोड़ी चिंता होगी तो थोड़ी चिंता से मुक्ति भी। वैसे गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके पराक्रम में होना, दिमाग में तरह तरह के आइडियाज, क्योंकि शुक्र राशि परिवर्तन करके राशि से पंचम में पहुंचे हैं तो कई तरह के आइडियाज आएंगे और उस पर काम करके आपको फायदा भी मिलेगा। कार्यस्थल पर भी देखा जाए तो आपका प्रदर्शन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, साथ के लोगों से आपको मदद मिलेगी। व्यापारी वर्ग के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, व्यापार में फायदा मिलेगा, आप निवेश भी कर सकते हैं। थोड़ी चिंता परिवार के मध्य कलह को लेकर के हो सकती है, थोड़ी चिंता अपने घर के भीतर की समस्याओं को लेकर के, किसी पुरानी बात को लेकर के आज यहीं से परेशानी है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। कहीं भी रहिएगा, कार्यस्थल पर किसी को या व्यापारिक स्थल पर किसी को नीचा दिखाने की कोशिश मत करिएगा। जीवन साथी से आपको सहयोग तो मिलेगा, लेकिन जैसा मैंने कहा घर का वातावरण ठीक नहीं है, सो यह सहयोग भी कोई काम खासा नहीं कर पाएगा। प्यार का इजहार कर सकते हैं। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आपके लिए बढ़िया है समय, सफलता आपको मिलेगी। विशेष करके मैनेजमेंट और फाइनेंस से संबंधित फील्ड के विद्यार्थियों को बेहद सफलता। स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं, परंतु जो लोग मधुमेह के रोगी हैं वो सावधान रहें। और आज सूखा अन्न दान करना मिथुन राशि के जातकों के लिए सर्वाधिक श्रेष्ठ होगा। लकी अंक आज आपके लिए सात और लकी कलर ऑरेंज है। निवेश आप करें, कोई दिक्कत नहीं। कर्क के लिए देखा जाए तो आज का दिन ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। गोचर कुंडली का परिवर्तन, मंगल का राशि से तृतीय में होना, शुक्र का राशि से चतुर्थ में मालव्य योग का निर्माण करना धन लाभ कराने वाला है दिन। और पारिवारिक जीवन में भी सुखद स्थिति दिखाई पड़ रही, चल रही समस्याओं का आसानी से समाधान, कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। कार्यस्थल पर सप्ताह का पहला दिन है, सो अपनी बुद्धिमत्ता से गोचर के इस परिवर्तन के कारण अपने सारे काम आप करवाते चले जाएंगे। खुद को साबित करने के लिए, खुद को सिद्ध करने के लिए, लोगों की नज़र में अगर आप आलसी हैं या कहीं ना कहीं आपका काम पीछे रह चलता है, उसको सिद्ध करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, परिवार के अन्य सदस्यों से आपको सहयोग मिलेगा। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होने वाला है। शेयर मार्केट में निवेश आप कर सकते हैं, निवेश आपके लिए लाभप्रद होगा। हर तरह से धन लाभ की स्थिति है। वाणी पर नियंत्रण रखिए, खानपान पर नियंत्रण रखिए और अपनी योजनाओं का जिक्र किसी से भी मत करिए। अविवाहित लोगों का विवाह तय होता दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध में सब कुछ ठीक है। अगर आपका जीवन साथी नाराज है तो उन्हें मनाने की कोशिश करिए, विवाद उत्पन्न न हो इस बात का विशेष ख्याल रखिए। और विद्यार्थियों के लिए अनुकूल और श्रेष्ठ परिणाम लेकर के आ रहा है दिन, आगे बढ़िए। जरूरत पड़ने पर आपको मदद मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जोड़ों में अगर दर्द इत्यादि से परेशान है तो आपको राहत मिलेगी।
पुष्प में थोड़ा सा सिंदूर लगा करके, विशेष करके लाल रंग के पुष्प में सिंदूर लगा करके मां भगवती जगदम्बा को अर्पित करिएगा लकी अंक उनके चरणों में। लकी अंक आपके लिए आज नौ है, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश आप करें। और सिंह की बात करें तो आज अपनी बुद्धिमत्ता, अपने ज्ञान से आपको सफलता मिलने वाली है। गोचर कुंडली का जो बदलाव है, मंगल का आपकी राशि से आगे बढ़कर के आपकी राशि से द्वितीय भाव में होना, वाणी पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है। धन संचय कराने वाला होगा यह समय, सफलता मिलेगी, रुका हुआ धन प्राप्त होने वाला है। और शुक्र का वहीं परिवर्तन राशि से तृतीय में होना, स्वराशि का होना बढ़िया है। कार्यस्थल पर जो साथ के लोग हैं उनसे आपको मदद मिलेगी। पूर्व से चला रहा विवाद परेशानी आज सुलझने वाली है, परंतु आप विवाद को सुलझाने के लिए बेवजह किसी से वाद विवाद मत करिएगा। व्यापारियों के लिए दिन अनुकूल है, बड़ा कोई लाभ होने वाला है, पैसे से जुड़ा कोई नया अवसर मिलने वाला है। आज सिंह राशि के जातक केवल एक मूल मंत्र के रूप में जीवन साथी का अपमान न कर रहे, ये बात ध्यान में रखें। प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करें, इससे रिश्ता मजबूत होगा। और विद्यार्थियों को ये समय जो चल रहा है लाभ दिलाने वाला है, अच्छी सफलता मिलेगी, मन आपका पढ़ाई में लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी नहीं है। हाँ, जो लोग माइग्रेन के रोगी हैं उन्हें सावधान रहना होगा। आज घर में ही कपूर से अपने इष्ट देवता की आरती कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर कत्थई है। निवेश भी आप करें। और बात कन्या की करें तो आज सतर्क और सावधान होकर के काम करिए। जो काम एक बार हो जाए उसे दोबारा से चेक करिए। गोचर कुंडली का परिवर्तन, मंगल का आपकी राशि पर आना, शुक्र का आपकी राशि से द्वितीय में जाना तो खैर बहुत बढ़िया है, परंतु मंगल का आपकी राशि पर आना, एक बार काम करने के बाद पुनः उस कार्य को चेक करना बहुत जरूरी है। आर्थिक स्थिति में बड़ा बदलाव होगा, धन संचित होने वाला है, धनागमन होने वाला है। व्यापार और नौकरी से संबंधित यात्रा आपके लिए लाभप्रद रहने वाली है। कार्यस्थल पर अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। सप्ताह का पहला दिन आज आपके लिए बढ़िया जाएगा, परंतु नुकसान तो तब होगा जब आप जल्दबाजी में कोई काम कर लें और उसका आपको फिर नुकसान होगा। दोपहर में कार्यस्थल पर भी कहीं ना कहीं वातावरण तनावपूर्ण हो सकता है, लेकिन आपको चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। साझेदारी में अगर आप व्यापार करते हैं तो थोड़ी दिक्कत आपको आएगी, हालांकि ये दिक्कत दूर होगी। और व्यापारियों की बात करूं तो पुनः एक बात ध्यान रखिएगा, मेहनत से पीछे मत हटिएगा और लेन देन के मामले में पूर्णतः सावधान हो सके तो आज लेन देन का काम ना करें। बिना सोचे समझे बोलने से बचिए, इससे आपके काम बिगड़ेंगे। और जीवन साथी का आपको सहयोग मिलेगा। सुख, प्रेम, प्रेमियों के लिए बढ़िया दिन, विद्यार्थियों के लिए सर्वाधिक श्रेष्ठ। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मन में बेचैनी, चिंता, उग्रता बनी रहेगी। प्राणायाम करिए, ध्यान करिए, इससे आपको राहत और शांति मिलेगी। इष्ट देवता का दस मिनट ध्यान करिए। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर मैरून है। निवेश आप ना करें।
तुला की बात करें तो गोचर कुंडली का बदलाव आपके लिए देखा जाए तो शुक्र का आपकी राशि पर आ जाना, मालव्य योग, गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ भाव में बहुत बढ़िया, परंतु मंगल का राशि से बारहवें में जाना दोनों तरह का दिन है। मन रोमांटिक भी रहेगा और आज खर्च भी बढ़ा चढ़ा रहेगा। पुराने किए गए कार्यों का आपको फायदा मिलने वाला है, लाभ मिलेगा। ऑफिस में कोई कदम उठाने वाले हैं, पहल करने वाले हैं, पहल करिए, समय आपके लिए ठीक है, जैसा आप चाहते हैं वैसा ही होगा। आज किए गए कार्यों का पूरा पूरा श्रेष्ठ परिणाम ही आपको मिलता दिखाई पड़ रहा है। व्ययाधिक्य जरूर होगी, लेकिन इससे चिंतित होने की आवश्यकता नहीं। कार्यस्थल पर अधिकारी आपकी तारीफ करेंगे। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करें तो व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। प्रॉपर्टी से संबंधित अगर कोई काम है तो वो दिखाई पड़ रहा है होता हुआ, रुका हुआ धन वापस आने का योग है और कोई कानूनी मसला है तो वहां पर आपकी जीत पक्की दिखाई पड़ रही है। भावनाओं में बहकर के आपको कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए और जीवन साथी के साथ जितना हो सके अच्छे से पेश आइए, अच्छा समय बीतेगा। अपने प्रेमी के प्रति वफादार बने रहिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो सफलता आपको मिलेगी, प्रयत्न से पीछे मत हटिए, समय अच्छा है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, खान पान का ध्यान रखिएगा। आंखों में जलन की शिकायत होगी। बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र का पाठ या श्रवण करिए, फायदा मिलेगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज सिल्वर है। निवेश आप अवश्य करिए। वृश्चिक के लिए बहुत बढ़िया दिन है। जो सपने अभी तक आप देखते आ रहे थे अब वो सब एक एक करके पूर्ण होते जा रहे हैं, चाहे वो मंगल का परिवर्तन, शुक्र का परिवर्तन, गोचर से चंद्रमा का राशि से दशमस्थ होना, केतु के नक्षत्र में जैसे आपको पर लग जाएंगे और बस आप उड़ते चले जाइए। जितने भी काम, चाहे वो सामाजिक हो, पारिवारिक हो, हर काम आपका पूरा होता जा दिखाई पड़ रहा है। कार्यस्थल पर आपके द्वारा लिए गए फैसलों का खूब सम्मान होगा। व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। व्यापार में कोई रिस्क लेना चाहते हैं लीजिए, किसी को बस पैसा उधार मत दीजिए। उधार दिया हुआ पैसा वापस मिले इसके लिए आपको प्रयत्न करना चाहिए। निवेश आपके लिए श्रेष्ठ है, निवेश कर सकते हैं। माता पिता का अपमान मत करिए, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिए और निवेश भी अगर करते हैं तो लापरवाही के साथ नहीं। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया है, प्रेमी से सुख मिलेगा, प्रेम मिलेगा। विद्यार्थियों को जबरदस्त सफलता मिलने वाली है और दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी की सेहत आज आपको चिंतित करेगी। पुराना रोग उनको परेशान कर सकता है। आज शिव मंदिर में जाइए और भोलेनाथ पर थोड़ा सा शहद अर्पित कर दीजिएगा, फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश तो आप अवश्य ही करिए। और धनु की बात करें तो चंद्रमा का आपकी राशि से आज भाग्य भाव में होना, परिवर्तन के रूप में देखें तो मंगल का परिवर्तन और शुक्र का परिवर्तन दोनों ही आपके लिए श्रेष्ठ, भाग्य आपके साथ है। केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा हर प्रकार से आपके लिए बढ़िया स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं। कठिन से कठिन परेशानी भी, उलझन भी सुलझने वाली है, दिन बढ़िया है। आज यूं समझ लीजिए कि भाग्य आपके साथ है और जो आप चाहते हैं, जितना आप चाहते हैं, जैसा आप चाहते हैं होगा, बस आपको प्रयत्न करना होगा। हर कार्य बेहद आसानी से, सहजता और सरलता से पूर्ण होता दिखाई पड़ रहा है। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग दोनों के लिए बहुत बढ़िया। सामान्य व्यापारी हैं, बड़े व्यापारी हैं, काम में मन लगेगा, धनागमन और निवेश भी जबरदस्त लाभ देने वाला है। वाणी से आपके कई सारे रुके हुए काम बनते दिखाई पड़ रहे हैं, परंतु वाणी पर संयम रखिएगा और मन की बात किसी से शेयर मत करिएगा। अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करिए। जीवन साथी की सेहत को लेकर के चिंतित है तो डॉक्टर से मिलिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो महत्वपूर्ण रहने वाला है दिन। स्वास्थ्य में आपकी कोई चिंता नहीं है और आज घर से बाहर जाने से पूर्व एक चम्मच दही खाइएगा तो दिन का और आपको लाभ मिलेगा। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश आप अवश्य करिए। मकर राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो मंगल का परिवर्तन राशि से भाग्य में, शुक्र का परिवर्तन मालव्य योग, परंतु चंद्रमा का आपकी राशि से अष्टम में होना, स्वास्थ्य को लेकर के चिंता, परंतु नई नौकरी ट्रांसफर की कोशिश में हैं आप तो समझ लीजिए कि आपको कोशिश और तेज कर देनी चाहिए, सफलता आपको मिलेगी। हर कार्य आपका पूरा होता दिखाई पड़ रहा है, दिक्कत नहीं। नौकरियों, नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया और व्यापारियों के लिए भी व्यापारिक दृष्टिकोण से देखें तो दिन लाभप्रद है। कार्यस्थल पर जो लोग अब तक आपसे सहमत नहीं होते थे वो भी सहमत होंगे। लोग आपकी बात को मानेंगे। आप अपनी बात बस मजबूती से रखिए, ऐसा कोई नहीं जो आपकी बात काट करके निकल जाए। आपकी योजना पूरी तरह से सही सिद्ध होती दिखाई पड़ रही है। प्रेमियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध में मजबूती और विद्यार्थियों के लिए श्रेष्ठ और अनुकूल रहने वाला है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से थोड़ी परेशानी है, पेट की तकलीफ और कमर से नीचे के अंगों में कुछ परेशानी आज रहेगी, सो स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। कफ जन्य रोगों की शिकायत हो सकती है। श्री सूक्त का पाठ या श्रवण करिएगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर सफेद है। निवेश आज जानकार की राय से करिएगा। और कुंभ की बात करें तो परिवर्तन के रूप में देखा जाए तो शुक्र का राशि से भाग्य में और मंगल का अष्टम में, गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से सप्तम में जितने भी महत्वपूर्ण कार्य हैं उनका उनका बनना, उनका सिद्ध होना तय दिखाई पड़ रहा है, आपको फायदा मिलेगा। मंगल का गोचर कुंडली में परिवर्तन राशि से अष्टमस्थ होना बहुत अच्छा तो नहीं है, सो नए कार्यों को शुरू करने के बजाय पुराने कार्यों को और अच्छे ढंग से करना ज्यादा बेहतर होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को बढ़िया कहूंगा और व्यापारियों के लिए तो बहुत ही बढ़िया। बस किसी भी प्रकार के विवाद का हिस्सा मत बनिएगा। कोई गैर कानूनी काम कर रहा हो आपको उसमें शामिल नहीं होना। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, परंतु वाणी पर अपने संयम रखिएगा। किसी पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना और अपने मन की बात किसी से शेयर नहीं करना। अविवाहित हैं तो बढ़िया रहने वाला है दिन। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी, करियर में उत्थान उछाल आता दिखाई पड़ रहा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य भी ठीक है, कहीं कोई चिंता नहीं है। आज घर के मंदिर में ही अपने इष्ट देवता का ध्यान करिए, घी का दिया जला करके फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी और निवेश आप करें। बात मीन की करें तो चंद्रमा का राशि से आज षष्ठ में होना, परिवर्तन के रूप में देखें तो मंगल का राशि से सप्तम में और शुक्र का राशि से अष्टम में। स्वास्थ्य का ख्याल बहुत जरूरी है रखना। नकारात्मक विचार, नकारात्मक माहौल से दूर रहना।
जीवन साथी का अपमान न करना, यह दिन शांति से निकलेगा। कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो अभी इस विचार को स्थगित करिए, नया काम नहीं करना। बैंक से लोन लेने की सोच रहे हैं, ऐसा मत करिए, अभी रुकिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन सामान्य और व्यापारियों को परेशानी होगी। काम को लेकर के आज भागदौड़ ज्यादा होगा, परंतु उचित काम बनता दिखाई नहीं पड़ रहा है। भूमि और प्रॉपर्टी से संबंधित काम करते हैं तो लाभ के श्रेष्ठ आसार नजर नहीं आ रहे हैं, बल्कि किसी मुसीबत को गले लगा लेंगे और किसी दूसरे के ऊपर अगर निर्भर है काम को लेकर के काम नहीं बनेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत श्रेष्ठ नहीं है, तो वहीं जीवन साथी की सेहत आज आपको चिंतित करेगी, परेशान रहेंगे आप। और विद्यार्थियों के लिए थोड़ा नकारात्मक है दिन, मेहनत अधिक से अधिक करनी होगी तब जाकर के सफलता। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कमर दर्द और बदन दर्द की शिकायत, यही स्थिति जीवन साथी की सेहत की भी रहेगी। तो जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और आज महामृत्युंजय मंत्र का 21 बार जप करिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश आप ना करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।